नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? खुश होना। अपने माता पिता के साथ हर संतान खुश ही होती है। हर माता पिता के लिए अपनी संतान एक फरिश्ता होती है, ईश्वर की अनमोल देन होती है। वे अपनी संतान में ही अपना प्रतिरूप देखते हैं, उसे निहारते हैं, उसे संवारते हैं, उसके लिए अपना सारा जीवन न्योछावर करते हैं। उन्हीं से तो हमारी पहचान होती है, हमारी पहचान बनती है। फिर भी अपनी सबकी एक अलग पहचान होनी चाहिए। तो चलिए आइए देखते हैं मेरी एक कविता, क्या है मेरी पहचान। पापा का लाडला, पापा का लाडला, माँ का दुलारा, बहन का प्यार, भाई की जान, क्या यही है मेरी पहचान? माँ की परछाई, पापा की परी, दीदी की लाडली, भैया के चेहरे की मुस्कान, क्या यही है मेरी पहचान? जरा सी जिद की, जरा सी जिद की तो मिल जाते हैं खिलौने, घूमना फिरना, मौज मजा करना, पढ़ाई के समय पर करना बहाने। मैं खुश, मैं खुश तो सारा परिवार खुश, फिर भी करना सबको परेशान, क्या यही है मेरी पहचान? आकाश में अविरत तपकर, आकाश में अविरत तपकर पृथ्वी को प्रकाशमय करने वाला सूरज भी जाना जाता है अपने नाम से। शीतल छाया, शीतल छाया देने वाले वृक्ष अपनी औषधीय गुणों के साथ जाने जाते हैं अपने अलग अलग नाम से। भगवान पर चढ़ाए गए फूल भी, भगवान पर चढ़ाए गए फूल भी जा, सुख जाने पर जाने जाते हैं निर्माल्य की पवित्र नाम से। कितने वैज्ञानिक, कितने गायक, कितने वैज्ञानिक, कितने गायक, कितने योद्धे, कितने खिलाड़ी कर गए कुछ ऐसा काम, लिख गए इतिहास में सुनहरे अक्षरों में अपने नाम।
मैं भी कुछ ऐसा कर जाऊँ, मैं भी कुछ ऐसा कर जाऊँ, करके अथक परिश्रम अपना लक्ष्य पूरा कर पाऊँ। भारत के शीर्ष को ऊंचा उठाऊँ, भारत के शीर्ष को ऊंचा उठाऊँ, खुद के बलबूते पर अपनी पहचान बनाऊँ। सारे परिवार की शान बन जाऊँ, सारे परिवार की शान बन जाऊँ। सब जाने मुझे मेरी नाम से, सब जाने मुझे मेरी नाम से, सब चाहे मुझे मेरी काम से, सबके चेहरे पर ले आऊँ मुस्कान। यही होगी मेरी पहचान, यही होगी मेरी पहचान। तो दोस्तों, आइए मेरे साथ अपनी माता पिता ने हमारे लिए जो सपने बुने हैं वो पूरा करने का प्रयास करते हैं और अपनी एक अलग पहचान बनाते हैं। अलविदा दोस्तों, फिर मिलेंगे।